एक लाख की ऑर्डर मेरे स्टोर के ऊपर एक लाख की ऑर्डर। रुको रुको रुको, ये एक लाख की ऑर्डर गाइस फेक है, ठीक है। और ऐसे ORDERS मुझे पता है कि आपके स्टोर के ऊपर भी ऐसे Fake ORDERS आते होंगे। इससे बचना कैसे है वो मैं आपको आज इस वीडियो में बताने वाला हूँ। इसकी एक सिंपल सी ट्रिक होती है जो मैं आपको बताने वाला हूँ, ठीक है। लेकिन और एक चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा कि आपके स्टोर का जो यूआरएल होता है या फिर आपके स्टोर का जो नेम होता है वो कभी भी किसी को नहीं बताना है, वो सिर्फ अपने तक ही सीमित रखना है। कभी भी किसी के साथ में अपने स्टोर के क्रेडेंशियल्स बोलो या फिर स्टोर का नेम भी बिल्कुल शेयर मत कीजिए, नहीं तो फिर ऐसे Fake ORDERS मारते हैं। तो अभी इस Fake ऑर्डर से बचने का तरीका क्या है, कोई जब अपनी इस पर इतनी बड़ी ऑर्डर मारते हैं तो उससे कैसे बचा जाए कि वो उतनी बड़ी ऑर्डर प्लेस ही ना कर सके, वो मैं आपको आज की इस वीडियो में बताने वाला हूँ। सो बिना टाइम वेस्ट किए सीधा चलते हैं मेरे स्क्रीन के अंदर। सो गाइज ये एक स्टोर है मेरे क्लाइंट का जो मैंने अभी रिसेंटली बनाया। एक्चुअली ये अभी ये वीडियो के एग्जांपल के लिए मैं मेरा वाला स्टोर यूज़ नहीं कर सकता, क्योंकि उसमें अगर से मैं इतनी बड़ी एक फेक ऑर्डर खुद ही प्लेस करूँ तो मेरे को फेसबुक में प्रॉब्लम हो सकता है। इसलिए मैंने मेरे क्लाइंट का जो अभी भी मैंने इनको एक स्टोर बना कर दिया है मेरे क्लाइंट को, जिन पर फेसबुक एड्स अभी चल भी नहीं रही है, तो मैंने, अ, उनके ही स्टोर के ऊपर एक डमी ऑर्डर प्लेस की है। यहाँ पर देख सकते हो आप, एक लाख रुपए की मैंने ऐसी एक फेक ऑर्डर प्लेस की है, उसमें 126 आइटम्स मैंने डाले हैं, ठीक है। तो ये इस तरह के ऑर्डर आती है। और बाय द वे अगर से आपको मेरे से स्टोर बनवा के लेना हो, मेरा जो स्टोर का कन्वर्जन रेट रहता है वो यूजुअली फाइव टू सिक्स परसेंट के ऊपर रहता है। मुझे पता है कि इंडियन कस्टमर्स को किस टाइप के स्टोर्स पसंद आते हैं, तो मैं उस अकॉर्डिंग ही स्टोर बनाता हूँ। अगर से आपको मुझसे स्टोर बना बनवा कर चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दूंगा, वहाँ पर जाकर आप क्लिक कर सकते हो और मेरे से एक स्टोर बनवा ले सकते हो, ठीक है। सो एनीवेज, अभी यहाँ पर देख सकते हो आप एक ऑर्डर आई है एक लाख रुपए की, जो मैंने ड्राफ्ट ही प्लेस की है, ठीक है। तो इससे आप बचने के लिए सिंपल तरीका है, आपको सिर्फ एप्लीकेशंस में जाना है, ठीक है। और ऐसे बहुत से फेक फॉलोअर्स आते रहते हैं गाइस, जो मतलब फेक लोग होते हैं, हेटर्स होते हैं कभी-कभी आप लोगों के, कि जो आपके स्टोर के ऊपर आएंगे और जानबूझ के ऐसे बड़ी ऑर्डर प्लेस करेंगे ताकि आपका फेसबुक का डेटा खराब हो जाए, ठीक है। और ऐसा वो रोज भी कर सकते हैं। तो उससे बचने के लिए आपको यहाँ पर एडवांस कैश ऑन डिलीवरी के ऐप में जाना है। यहाँ पर आपको मिनिमम प्राइस तो आप कुछ भी डाल सकते हो, जीरो, दो सौ या फिर आपको कुछ भी डालनी है। अभी यहाँ पर आप क्या, आपको क्या करना है, ठीक है, मैक्सिमम प्राइस में आपको ये चीज़ करनी है गाइस कि लेट्स से कि आपका प्रोडक्ट फाइव हंड्रेड रुपीज़ का है, एक आप प्रोडक्ट बेच रहे हो फाइव हंड्रेड रुपीज़ का, ठीक है। तो मुझे पता है कि इंडियन eCommerce में मैक्सिमम से मैक्सिमम कोई भी अगर से आता है स्टोर के ऊपर तो मैक्सिमम दो प्रोडक्ट ऑर्डर करेगा। उसमें भी बहुत बार ऐसा होता है कि दो ऑर्डर करता है और बाद में कंफर्मेशन के बाद बोलता है कि नहीं मुझे तो एक ही चाहिए था, ठीक है। तो अपन पकड़ के चलते कि एक से कस्टमर आते हैं तो मैक्सिमम दो प्रोडक्ट वो ऑर्डर करेगा, ठीक है। तो अभी आप पाँच सौ का प्रोडक्ट बेच रहे हो तो आपको इस वक्त क्या करके रखना है कि पाँच सौ इंटू दो कितना होता है, वन थाउजेंड। तो वन थाउजेंड के ऊपर और एक रुपया दस रुपये ज्वाइन कर दो, तो अपन यहाँ पर ए-, एक हज़ार एक रुपये पकड़ लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आपको गाइस एक हज़ार एक डालना है और वो देखना है कि आपकी मतलब ऐड कौन से प्रोडक्ट की चल रही है, ठीक है, उसका प्राइस क्या है, उस अकॉर्डिंग ये हमेशा आपको यहाँ पर आकर चेंज करना है, ठीक है। तो समझ लो आप पाँच सौ रुपये के प्रोडक्ट है उसके आप ऐड चला रहे हो, तो यहाँ पर आपको उसका इंटू टू एक्स करना है, ठीक है। टू एक्स करने के बाद में उसमें एक या दस रुपये ऐड कर दो, मैंने यहाँ पर एक रुपये ऐड कर दिया, इसको कर दिया मैंने सेव। इसका मीनिंग ये है कि अभी जब भी कोई कैश ऑन डिलीवरी के ऑर्डर मारेगा तो वो मिनिमम दो सौ से लेकर तो मैक्सिमम वन थाउजेंड वन रुपीज़ तक के ही ऑर्डर वो कैश ऑन डिलीवरी में प्लेस कर सकता है।
इसके ऊपर अगर से अमाउंट जाती है एक लाख, दो लाख या दस लाख, तो वो ऑर्डर बिल्कुल भी प्लेस नहीं कर सकेगा कैश ऑन डिलीवरी की, उसको पहले उसके लिए प्रीपेड पेमेंट करना पड़ेगा, ठीक है। अभी मैं आपको एग्जांपल भी दिखाता हूँ उसका। टोटल 1197 है, ठीक है, अमाउंट मतलब एक हज़ार से ऊपर है जो अपन ने इधर डाली थी, एक हज़ार से ऊपर की अमाउंट है, ठीक है, 1197। अभी यहाँ पर मैंने कैश ऑन डिलीवरी सिलेक्ट कर लिया और यहाँ पे मैं कंप्लीट ऑर्डर पर क्लिक करता हूँ तो अभी आप देखोगे कि ऑर्डर प्लेस ही नहीं होने वाली है, यहाँ पर कुछ ना कुछ एरर आ जाएगा। देख सकते हो आप, payment failed, cash on delivery is not available for orders over rupees one zero zero one, please choose a different payment method. मतलब अगर उसको एक हज़ार के ऊपर की ऑर्डर प्लेस करनी है तो उसको रेजर पे, मतलब जो भी अपना ऑनलाइन पेमेंट का सिस्टम होता है वो यूज़ करना पड़ेगा। तो इस तरह से आप ये टाइप के हेटर्स से, ये टाइप के झूठे लोगों से, ये टाइप के जलने वाले लोगों से आप बच सकते हो, ठीक है। बट इसके अलावा फिर और एक चीज़ होती है जिसमें वो रोज़ कोई ना कोई आएगा, रोज़ दो पाँच सौ पाँच सौ पाँच सौ पाँच सौ की ऑर्डर प्लेस करेगा, उससे कैसे बचना है वो मुझे अभी के लिए नहीं पता। अगर से मुझे आगे पता लगता है तो मैं इस चैनल पर ज़रूर उसके लिए भी वीडियो ला दूंगा आप लोगों के लिए। बट अभी के लिए आप ये वाली चीज़ ज़रूर आपके स्टोर में करके रखना, ठीक है। आपके प्रोडक्ट प्राइस के अकॉर्डिंग चीज़ आपको ये करके रखनी है, ठीक है। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर से आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना और कमेंट सेक्शन में मुझे बताना कि क्या आपके साथ ऐसा कभी हुआ है, ओके। और अगर से आपको वो वाले प्रॉब्लम का सोल्यूशन पता है कि जिसमें रोज़ लोग अपने इस पर स्टोर पर आते हैं, रोज़ कोई ना कोई पाँच सौ पाँच सौ के ऑर्डर प्लेस करता है जानबूझ के और फेक ऑर्डर होती है, तो उससे कैसे बचा जाए, अगर से आपको वो पता है तो मुझे ज़रूर बता देना। इंस्टाग्राम पे कॉन्टैक्ट करके, मेरा इंस्टाग्राम हैंडल मैं यहाँ पर दे रहा हूँ, ठीक है। मुझे कॉन्टैक्ट करना और मुझे बताना कि वो कैसे करना है, तो मैं बाकी लोगों तक भी वो मतलब जो भी सोल्यूशन है उसका वो पहुँचा सकूँगा उस वजह से। सो या guys, that's it for this video. अगर से आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर कर देना और अगर से आप चैनल पर नए हो तो मैं इस चैनल के ऊपर इंडियन eCommerce DROPSHIPPING का कंटेंट डालते रहता हूँ, ठीक है। साथ ही साथ मैं इस चैनल पर पॉडकास्ट भी लाते रहता हूँ। तो अगर से आपको इस टाइप का कंटेंट पसंद है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। That's it for this video guys, thank you, bye bye.